पीएम नरेंद्र मोदी को घेरने की कोशिश में कांग्रेस खुद फंस गई है। दरअसल हुआ यूँ कि कांग्रेस के आईटी सेल की प्रमुख दिव्या स्पंदना ने शनिवार को ट्विटर पर एक वीडियो शेयर किया। इस वीडियो को लेकर उन्होंने दावा किया कि ये नारेबाजी पीएम मोदी की शनिवार को जयपुर में रैली में हुई। इस वीडियो में लोग राजस्थान के मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे के खिलाफ नारे लगा रहे थे। दिव्या स्पंदना ने ये वीडियो शेयर किया और ये सोशल मीडिया पर वायरल हो गया, जिसके बाद लोग दिव्या स्पंदना को ट्रोल करने लगे। कांग्रेस आईटी सेल ने ये गलत वीडियो शेयर कर दिया, जिसके बाद कांग्रेस आईटी सेल की मुखिया ने माफी भी मांगी है। पीएम मोदी को घेरने के चक्कर में ये ब्लंडर हो गया कांग्रेस आईटी सेल की तरफ से। तो इस वीडियो को लेकर दिव्या स्पंदना को माफी मांगनी पड़ी। दिखाते हैं आपको क्या शेयर किया था दिव्या स्पंदना ने। इस वीडियो को फेसबुक पर अपलोड करने की कोशिश की थी, पर अजीब कारणों से यह अपलोड नहीं हो रहा। क्या आप लोग ये कोशिश कर सकते हैं? जवाब दीजिए। ये नरेंद्र मोदी की जयपुर की आज की रैली का वीडियो है। दिव्या स्पंदना कांग्रेस आईटी सेल की हेड हैं। उन्होंने ये ट्वीट किया और इस चीज के लिए आज दिव्या स्पंदना ने माफी मांगी है। दिव्या स्पंदना ने क्या कुछ कहा है आपको बताते हैं। माफी चाहते हैं, ये वीडियो मार्च का है, कल का नहीं। अरे BJP का मार्च से ही राजस्थान में ये हाल है। तो माफी मांगी है, लेकिन माफी के साथ साथ कोई मौका नहीं छोड़ा है BJP पर हमला करने का। और अब आपको बताते हैं कि दिव्या स्पंदना ने माफी तो मांग ली, लेकिन इस पर बीजेपी आईटी सेल के प्रमुख अमित मालविया ने उन्हें आड़े हाथों लेकर निशाना साधा है। ट्वीट किया है अमित मालविया ने, निशाना साधा है दिव्या स्पंदना पर, उन्हें आड़े हाथों लेते हुए उन्होंने कहा है कि कांग्रेस ने हमेशा की तरह ट्विटर पर सेल्फ गोल कर दिया है।
2019 के लोकसभा का माहौल अब पूरी तरीके से बन चुका है और जिसमें पार्टियाँ एक दूसरे पर टिप्पणियाँ करने का कोई मौका छोड़ नहीं रही। इसमें सोशल मीडिया का भी बहुत बड़ा उपयोग किया जा रहा है और ऐसे में ही कांग्रेस इसमें एक गलती कर बैठी है, जिसमें मोदी जी का एक पुराना वीडियो उन्होंने पोस्ट किया और उसके बाद उन्हें माफ़ी भी मांगनी पड़ी। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ खुद BJP के आईटी प्रमुख अमित जी हमारे साथ हैं। सर, इस पोस्ट के बारे में का, क्या कहोगे? इसके बाद माफ़ी भी मांगनी पड़ी उन्हें।
देखिए, ये पहली बार नहीं है। कांग्रेस ने अपनी राजनीति झूठ पर बनाने का काम शुरू कर दिया है। वो झूठ बोलते हैं, बार बार झूठ बोलते हैं, ज़ोर ज़ोर से झूठ बोलते हैं, उनके अध्यक्ष झूठ बोलते हैं, उनके पार्टी के सारे तमाम नेता झूठ बोलते हैं। ये झूठ के आधार पर मोदी सरकार को घेरने की राजनीति कांग्रेस अपने हथकंडे, अपने स्ट्रैटेजी की तरह इस्तेमाल कर रही है। कांग्रेस को समझना चाहिए, ये 1970 का दशक नहीं है। यहाँ पे सोशल मीडिया है, यहाँ पे लोग ज़्यादा जागरूक हैं और उनके ऐसे तमाम झूठों का पर्दाफाश मात्र पाँच मिनट में हो जाता है।
सर, उनका कहना है कि बीजे की BJP की ओर से भी ऐसी टिप्पणियां, ऐसे वीडियो हम वायरल किए जाते हैं, भेजे जाते हैं, कांग्रेस का भी ऐसा विरोध किया।
एक बार दिखा दें वो कि हमारे तरफ से, हमारे किसी भी अधिकृत चैनल से या हमारे किसी भी नेता ने इस प्रकार से पब्लिक कार्यक्रम में झूठ बोला हो। राहुल गांधी तो हर बार झूठ बोलते हैं, पब्लिक कार्यक्रमों में झूठ बोलते हैं, उनके आंकड़े गलत होते हैं, उनकी समझ अपरिपक्व है राजनीति की। उसी प्रकार से उनकी जो टीम है वो भी उसी तरह से झूठ बोलती है।
सर, इस तरीके से बड़े-बड़े नेताओं पर टिपा टिप्पणी करना, इतने कोने की भूमिका लेना, ये उचित समझते हैं सर? कई बार वो फील कर जाते हैं, गलत मान जाते हैं इन चीज़ों से।
देखिए, राजनीति में आलोचना होनी चाहिए, क्रिटिसिज्म होना चाहिए, लेकिन जो झूठ और प्रोपेगेंडा की राजनीति कांग्रेस करना चाहती है, झूठ के आधार पर लोगों को गुमराह करना चाहती है, इसका आज के दौर में कोई स्थान नहीं है।
सर, जिस तरह से अभी देखा जा रहा है कि सोशल मीडिया पर बढ़ते जा रहे हैं ऐसे मैसेजेस, जैसे जैसे इलेक्शन का माहौल बन रहा है, पूरे 2019 में सोशल मीडिया पर ऐसा ही माहौल बना रहेगा जिससे लोगों को ऐसे मैसेज, ऐसे गलत चीज़ें पढ़ने मिलती रहेंगी।
देखिए, लोग बहुत समझदार होते हैं, लोगों की समझ पे सवाल हमें नहीं उठाना चाहिए। अगर कोई भी राजनीतिक दल और कांग्रेस खास तौर से, जिनका हमने कैम्ब्रिज एनालिटिका के बारे में सुना, वो एक विदेशी कंपनी को ले आए जिससे झूठ और फरेब की राजनीति को एक बड़ा बढ़ावा मिला, इस प्रकार के हथकंडों से कांग्रेस का भला होने वाला नहीं और जनता इसमें आने वाली नहीं।
ये है abp news आपको रखे आगे।